चलिए नजर डालते हैं आज की कुछ खास खबरों पर समारोह में सम्मानित हुए डॉक्टर सविता रूंटा और डॉक्टर एसके रूंटा वीर कुवर सिंग उध्यान में गुरुवार की सुबह आयोजित हुआ कार्यक्रम Youth Hostel Association of India भोजपुर एकाय एवं वीर कुवर सिंग उध्यान योग समिती द्वारा आयोजित हुआ समारोह आरा वीर कुवर सिंग उध्यान में गुरुवार को Youth Hostel Association of India भोजपुरिकाई एवं वीर कुवर सिंग उध्यान योग समिती आरा के द्वारा सम्मान समारोह का आयोजन किया गया, जिसका उध्धातन अतितियों एवं पदाधिकारियों ने संयुक्त रूप से किया इस द्वरान उध्धान के जीन शीर नवस्था में पढ़े Morning Walk लेटफॉर्म एवं पाक के मंच की मरम्मत करवाने के लिए डॉक्टर सविता रून्टा और डॉक्टर इसके रून्टा को अंग वस्त्र और मोमेंटो प्रदान किया गया समारोह की अध्यक्ष संस्था की चेर्मेन डॉक्टर अर्चना कुमारी एवं मंच संचालन संस्था के सयोजक विजय कुमार सिंग ने किया समारोह में अध्यक्ष डॉक्टर इसके रून्टा ने कहा कि खामोश रहकर नेक काम करते रहिए लोगों की दुवा खुद बखुद मिलेगी इसी भावना के साथ हमें समाज के लिए कुछ न कुछ करते रहना चाखे उन्होंने प्रतेक व्यक्ति को एक वर्ष में कम से कम 40 व्रिक्ष लगाने का संकल्प लेने की बात कही ताकि हम आने वाली पीडी को पर्यावरन से सुरक्षा कर सके चेर्मेन डॉक्टर अर्चना सिंग ने कहा कि पाक में टेहलने तो बहुत सक्षम लोग आते हैं लेकिन जीर्न अवस्था में पड़ेपत और मंच पर किसी का ध्यान नहीं गया प्लेटफॉर्म और मंच की मरम्मती के लिए मैं रून्टा दमपती को आभार व्यक्त करना चाहूंगी उन्होंने कहा दैनिक जीवन में योग का कितना महत्व है यह संस्था आम लोगों को भी योग के लिए प्रेरित करता है इसके लिए सभी धन्यवाद के पात्र है संचालन करते हुए विजय कुमार सिंग ने कहा कि योग को अधिक से अधिक एवं घर घर तक पहुचाने के लिए लोगों को जागरूप किया जाएगा मंच से सनरक्षक मंडल के लिए दो नामों का प्रस्ताव रून्टा दमपती एवं डॉक्टर अर्चना सिंग का रखा गया जिसके लिए सभी लोगों ने स्वीकृती दे दी इसके बाद एक अध्यात्मिक घ्रमन संस्था के सदस्यों को बहुत जल्दी करवाने का प्रस्ताव आया जिसे स्वीकृती मिल गई सम्मान समारोह में संस्था के उपाध्यक्ष दीपक प्रकाश जैन, राज्य उपाध्यक्ष रीता सिंग, सचेव विश्नु शनकर अभः जैन, मनोज नात, योगाचार्य सुमेश्वरलाल, सरदार गुरु चरन सिंग, अर्विंद केसरी, राजेंद सिंग, शोभाजी, प खबरों का सिलसिला आगे भी जारी रहेगा, फिल्हाल वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का, बने रहें आप लोकल टीवी न्यूस के साथ, सब पर नजर सब की खबर